ओके सो 2019 में एक एप्पल प्लस की टीवी सीरीज रिलीज हुई थी। इसका नेम है सर्वेंट। इसका फर्स्ट सीजन आ चुका है और सेकंड सीजन अभी रनिंग में चल रहा है और सीजन थ्री भी आएगा फिर। इसलिए मैं अभी सीजन वन को फुल एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। और ये आती है हॉरर, ड्रामा एंड मिस्ट्री की कैटेगरी में। इसका डायरेक्टर है Manoj Shyamalan, American film maker जो एम नाइट नेम से जाने जाते हैं। इन्होंने ग्लास, स्प्लिट जैसी जहर मूवी बना रखी हैं। और अगर इस सीरीज़ के रिव्यू की बात करें तो पर्सनली मुझे ये सीरीज़ काफ़ी पसंद आई। सिनेमेटोग्राफी, एक्टिंग एंड स्टोरी काफ़ी अच्छी है। स्टार्ट में एक क्रीपी हॉरर स्टोरी लगती है, बट एंड में एक दिमाग खराब करने वाला ट्विस्ट निकल के आता है। तो मैं सीरीज़ की पूरी स्टोरी और इसकी सारी थ्योरीज के बारे में आपको बताऊंगा। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो ऐसे ही और रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। So let's start and you all just have to sit down, keep calm and listen to me. तो सबसे पहले मैं मेन कैरेक्टर्स का इंट्रो दे देता हूँ। सो सीरीज़ में हमें एक मैरिड कपल दिखाते हैं, Mr and Mrs Turners. Husband का नेम होता है शॉन और वाइफ का नेम होता है डॉर्थी। शॉन एक हाईली शॉर्ट आफ्टर शेफ होता है, मतलब काफ़ी popular and in demand chef. और डॉर्थी भी एक सक्सेसफुल न्यूज़ रिपोर्टर होती है। और डॉर्थी का एक भाई होता है जूलियन, और ये शॉन का अच्छा दोस्त भी होता है। नाउ अब आते हैं मेन प्लॉट पे। सो इन सब की लाइफ एकदम मस्त चल रही होती है, लेकिन फिर एक हादसा हो जाता है टर्नर्स के साथ। टर्नर्स का एक साल का एक बेटा होता है जेरिको, जो एक एक्सीडेंट में मर जाता है। और ये कैसे मरता है, सो यही एक्चुअली सीरीज़ के सीजन वन की मेन मिस्ट्री है, जो सीरीज़ के एकदम लास्ट एपिसोड में जाके पता चलती है। बट एज यूजुअल मैं अभी आपको बता देता हूँ। सो डॉर्थी और शॉन की लाइफ एकदम बिजी चल रही होती है, इनके पास बहुत वर्कलोड होता है। सो शॉन को कुछ वीक्स के लिए एक रियलिटी टीवी शो के लिए बाहर जाना पड़ता है। सो डॉर्थी को अब जेरिको का अकेले ख्याल रखना होता है और इसका भी बिजी स्केड्यूल होता है, बट ये जेरिको का पूरा ख्याल रखती है। लेकिन कुछ दिन, थोड़े दिन बाद ये बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाती है अपने काम और अपने बच्चे को लेकर। और फिर एक दिन जॉब से वापस आने के बाद ये घर में एंटर करती है और अपना रूटीन फॉलो करती है। बट फिर नेक्स्ट मॉर्निंग इसको रियलाइज़ होता है कि इसने अपने बेटे जेरिको को कार से निकाला ही नहीं था जब ये जॉब से वापस लौटी थी। वो गर्मी में उसी कार में बंद रहा और ऑब्वियसली फिर नन्ही सी जान बेचारा मर गया। और जब ये चीज़ डॉर्थी देखती है तो इसको बिलीव ही नहीं होता कि इसका बेटा मर चुका है, वो भी इसकी गलती की वजह से। सो ये ऐसे प्रिटेंड करती है कि एवरीथिंग इज ऑल राइट। ये जेरिको को नहलाती है, उसको सुलाती है, जबकि वो मर चुका होता है और शॉन तो काम पे गया होता है। सो डॉर्थी मरे हुए जेरिको के साथ पूरे चार दिन तक रहती है। और फिर डॉर्थी का भाई जूलियन एक दिन ऐसे ही मिलने इससे घर में आता है और ये जेरिको के रूम में जाके देखता है तो वहाँ इसको जेरिको की सड़ रही डेड बॉडी मिलती है। सो ये फिर शॉन को भी ये हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ सुना देता है। ना उस जेरिको के मरने की वजह से डॉर्थी बहुत ज़्यादा सैड हो जाती है, क्योंकि एक्चुअली टर्नर्स का उनके बच्चे को लेकर काफ़ी ट्रेजिक पास्ट होता है। इनके बहुत बच्चे पैदा होने से पहले मर गए थे और लास्ट में फाइनली ये जेरिको होता है। सो अब जेरिको के भी मरने के बाद ये डॉर्थी के लिए बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग होता है। इसका मेंटल ब्रेकडाउन हो जाता है और ये चली जाती है कैटेटोनिया की स्टेट में। ये बीमारी बहुत ज़्यादा रेयर होती है। इसमें इंसान की बॉडी कुछ सेकंड्स के लिए पॉज हो जाती है, मेंटली एंड फिजिकली दोनों, और ऐसे ही और भी सिम्टम्स होते हैं। सो डॉर्थी को इस बीमारी से, इस ब्रेकडाउन से निकालने के लिए शॉन अपनी एक फ्रेंड की हेल्प लेता है और डोरथी को ट्रीटमेंट देता है। ये यूज़ करता है ट्रांजिशनल ऑब्जेक्ट्स थेरेपी।
इसमें सिमिलर टाइप के ऑब्जेक्ट का यूज़ करके ह्यूमन माइंड में एक इल्यूजन क्रिएट किया जाता है कि आप जो देख रहे हैं वो रियल है, जबकि वो कुछ और होता है। सो सेम होता है डॉर्थी के साथ, इसको एक डॉल देते हैं, इसको बोलते हैं रीबॉर्न डॉल। और डॉर्थी को ऐसा लगता है इल्यूजन की वजह से कि ये डॉल ही इसका एक्चुअल बेटा है, मतलब जेरिको है। सो डॉर्थी उस डॉल को एकदम अपने रियल बेटे की तरह पालने लगती है। लिटिल क्रीपी, बट अभी तो पार्टी शुरू हुई है। सो डॉर्थी के लिए रिबॉर्न डॉल रियल होती है। इसको अपने बेटे की डेथ के बारे में अब कुछ भी याद नहीं होता और शॉन भी जो अपनी वाइफ से प्यार करता होता है तो इसकी खुशी के लिए ये इस नाटक में इसका साथ देता है, लेकिन सिर्फ इसके सामने अंदर ही अंदर इसको भी बहुत बुरा लग रहा होता है जेरिको को लेकर, क्योंकि ये थोड़ी ना भूला होता है अपने रियल बेटे के बारे में कि वो मर चुका है। और इसने पब्लिकली किसी को नहीं बताया होता कि इनका बेटा मर चुका है, सिर्फ जूलियन और डॉर्थी के डैड को पता होता है ये। बट अब डॉर्थी को अपने बेटे के लिए एक नैनी चाहिए होती है, बेबी सिटर, क्योंकि डॉर्थी दिन में काम पे चली जाती थी तो जेरिको का ख्याल रखने के लिए कोई नहीं होता था। सो यहाँ एंट्री होती है सीरीज की मेन कैरेक्टर की, जब डॉर्थी घर में बुलाती है अठारह साल की एक लड़की को। इसका नेम होता है लियान ग्रेसन और बाई फेस तो ये बहुत क्यूट और मासूम दिख रही होती है, बट एक्चुअली में यही है मेन मिस्ट्री इस सीरीज की। इसको अब से जेरिको की नैनी बन के इस घर में रहना होता है और ये रहना स्टार्ट करती है। इसको एक पर्सनल रूम मिल जाता है और शुरू में ये डॉर्थी के सामने जेरिको डॉल को एकदम असली बच्चे की तरह ट्रीट करती है और शॉन भी यही चाहता था कि लियान को वियर्ड फील ना हो एक डॉल को पालने को लेकर। और ये लियान को बताने लगता है कि तुमको सिर्फ डॉर्थी के सामने ही नाटक करने की ज़रूरत है, बाकी टाइम तुम मज़े करो। बट लियान एक्चुअली में उस डॉल को लिटरली एक रियल बच्चे की तरह ट्रीट कर रही होती है। ये उसको खिलाती है, सुलाती है, उसके साथ खेलती है, इवन उसको वॉक पे भी ले जाती है, जो काफ़ी स्ट्रेंज लगता है देखने में, क्योंकि लियान को सिर्फ प्रिटेंड करना था कि जेरिको डॉल एक रियल बच्चा है, बट ये लड़की तो क्यूट एज हेल से व्हाट द हेल बनती जा रही होती है। और यही बात शॉन को अजीब लग रही होती है। ये समझ रहा होता है कि लियान के साथ कुछ गड़बड़ ज़रूर है। और अब लियान के बारे में थोड़ी बात करें तो ये कंफर्म देख के पता चल रहा होता है कि लियान का बिहेवियर अननेचुरल है। इसकी जब घर में एंट्री हुई थी तो ऐसा फील होता है कि कुछ सुपर नेचुरल चीज़ घर में एंटर करी है। और लियान को एक रिलीजियस बिलीवर भी दिखाया गया है। ये हर रात में प्रे करके सोती थी। किससे प्रे करती थी? ईविल और गॉड, पता नहीं। इसने खुद से एक हैंडमेड क्रॉस बनाया होता है, इससे ये प्रे करती थी। इस क्रॉस को ब्रिजिट्स क्रॉस बोलते हैं और ये क्रॉस इसने जेरिको के क्रिब के ऊपर भी टांग दिया होता है। सो यहाँ लियान के इंटेंशंस को समझ नहीं आ रहे होते कि आखिर क्या करना चाह रही है लड़की। बट फिर एक दिन जब डॉर्थी जॉब पे गई होती है और घर में सिर्फ लियान और शॉन होते हैं और वो रिबॉर्न डॉल भी होती है, बट तभी शॉन को जेरिको के रूम से किसी बच्चे की रोने की आवाज आने लगती है और शॉन की तशरीफ फट जाती है। सो ये भाग के जेरिको के रूम में जाता है तो वहां उस रिबॉर्न डॉल की जगह सच में एक जिंदा हंसता खिलखिलाता बच्चा लेटा होता है। सो जो आपका रिएक्शन है वही मेरा रिएक्शन था और वही शॉन का रिएक्शन होता है कि अब ये बच्चा किसका है और ये कहाँ से आया और वो डॉल कहाँ गई। नाउ अब जब डॉर्थी घर वापस आती है और शॉन को ये डर लग रहा था कि डॉर्थी को नए बच्चे को देख के सारी मेमोरीज वापस याद ना आ जाए मरे हुए जेरिको की, बट डॉर्थी को कुछ नया नहीं लगता नए जेरिको को देख के। ये अभी भी सोच रही होती है कि इसका बच्चा जेरिको ही है। और अब शॉन का सस्पिशन बढ़ जाता है लियान के ऊपर और ये उससे जाके पूछने लगता है कि ये बच्चा कौन है, कहाँ से आया, क्योंकि लास्ट टाइम लियान ही उस रिबॉर्न डॉल को वॉक पे ले गई थी और वापस आने पे एक नया बच्चा कहीं से आ गया। लेकिन लियान यहाँ एकदम मासूम वाले रिप्लाई देती है कि आप क्या बात कर रहे हो, कौन सी डॉल, ये बच्चा जेरिको ही तो है।
बट शॉन शांति से बैठ नहीं सकता था। ये जूलियन को बताता है लियान के बारे में और उस अननोन बच्चे के बारे में। सो जूलियन भी अब लियान के बारे में सस्पिशियस हो जाता है और ये मिसिंग चाइल्ड्स के बारे में पता करता है। तो इसको कोई भी लोकल में मिसिंग चाइल्ड की रिपोर्ट नहीं मिलती। सो ये कंफर्म हो रहा होता है कि लियान ने बच्चे को किडनैप नहीं किया, क्योंकि कोई भी पेरेंट्स मिसिंग चाइल्ड की रिपोर्ट ज़रूर करता और शॉन भी पुलिस में रिपोर्ट नहीं कर सकता था इस चाइल्ड को लेके, क्योंकि फिर डोरथी की तबीयत को लेकर रिस्क था। सो इसलिए शॉन गुस्से में जाके वही क्रॉस को हटा के फेंक देता है और इसी पॉइंट से शॉन के साथ वियर्ड चीज़ें होने लगती हैं। इसको अपनी बॉडी में वुडन स्प्लिंटर्स मिलने लगते हैं। इवन इसके मुंह के अंदर से भी स्प्लिंटर्स निकलते हैं। और फिर जूलियन के बर्थडे में जब ये चारों डिनर कर रहे होते हैं और यहाँ जूलियन फर्स्ट टाइम लियान से मिलता है और ये हल्का पिघल भी जाता है लियान को देख के। खैर, शॉन यहाँ पर एक वियर्ड चीज़ और नोटिस करता है कि इसको अब किसी भी चीज़ का टेस्ट नहीं आ रहा होता, ना वाइन का ना फूड का। इसके टेस्ट करने की एबिलिटी गायब हो गई होती है। सो ये सब कैसे हो रहा है तो इतना कंफर्म है कि इसके पीछे लियान का ही हाथ है। इसने लियान के क्रॉस को फेंक दिया होता है तो लियान यहाँ सुपर नेचुरली फॉर्म में बदला ले रही होती है और या फिर ये जेन्युइन रीजन भी होगा। ऐसे भी केसेस होते हैं कि बहुत ज़्यादा टेंशन की वजह से लोग टेस्ट करने की एबिलिटी खो देते हैं। सो मे भी यही शॉन के साथ हो रहा हो, काम का प्रेशर और वाइफ के ट्रीटमेंट का प्रेशर और अब ये लियान और अननोन चाइल्ड भी। सो ये भी एक रीज़न हो सकता है। बट आई थिंक इन सबके पीछे लियान ही है, क्योंकि और भी अजीब चीज़ें होती हैं शॉन के साथ। ये डोर का पासवर्ड सही डालता है बट स्टिल डोर ओपन नहीं होता, और जब डोरथी सेम पासवर्ड डालती है तो डोर ओपन हो जाता है। तो काफ़ी वियर्ड, बट सभी थ्योरीज पे अभी आगे बात करेंगे। खैर, शॉन को लियान का जॉब एप्लीकेशन लेटर मिलता है, जिसको पढ़ के डॉर्थी ने लियान को नैनी की जॉब ऑफर करी थी और ये लेटर क्लियरली सभी एप्लीकेंट्स के लेटर से अलग था। देन शॉन और जूलियन अपने एक दोस्त के साथ मिलकर लियान के बारे में पता करने का सोच रहे होते हैं। तो इनको लियान का रियल होम एड्रेस पता होता है, लेकिन इनको लियान की एक फ़ोटो चाहिए होती है। तो शॉन उसी लियान के एप्लीकेशन लेटर को ढूंढने जाता है जिसमें उसकी एक फ़ोटो भी थी, बट वो लेटर अब कहीं मिलता ही नहीं, एकदम गायब हो जाता है। सो शॉन लियान के रूम में जाके उसकी लाइव फोटो क्लिक करके जूलियन को सेंड कर देता है और वो दोनों निकल जाते हैं लियान के होम टाउन। और वहां पर उनको लियान का घर तो मिल जाता है, बट वो पूरी तरह जला हुआ होता है और वहाँ कोई भी नहीं होता। लेकिन उस घर में वही ब्रिजिट्स क्रॉस टंगा होता है। तो शॉन ये देख के समझ जाता है कि वो लियान का ही घर है। और उस ब्रिजिट्स क्रॉस के बारे में बताऊं तो लोगों का मानना है कि ये क्रॉस किसी भी चीज़ को फायर से प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें सुपर नेचुरल पावर्स होती हैं और अगर आप लियान के घर में देखो तो उस टंगे हुए क्रॉस के एरिया को छोड़ के बाकी सब जगह जल चुकी होती है, बस वही जगह बची होती है। सो डायरेक्टर ने रिसर्च करके सीरीज बनाई है। खैर, जूलियन को यहाँ एक हैरान करने वाली चीज़ दिखती है। उसको ग्रेव यार्ड में लियान और इसके पेरेंट्स की ग्रेव्स देखने को मिलती है। मतलब लियान ऑफिशियली मर चुकी होती है। सो यहाँ इसकी तीन थ्योरीज निकल के आती हैं कि या तो लियान कभी मरी ही नहीं थी, उसने अपनी मौत को दुनिया के लिए झूठ दिखाया होगा, और या फिर लियान मर के वापस जिंदा हो गई और टर्नर्स को हॉन्ट करने आ गई, और या फिर ये वो ग्रेव वाली लियान है ही नहीं, इसने बस लियान ग्रेसन नेम की एक मरी हुई लड़की की आइडेंटिटी चुरा ली है। सो शॉन और जूलियन इन दोनों को बस लास्ट वाली थ्योरी ही लेजिट लगती है कि वो लड़की वो है ही नहीं कि जो वो बोल रही है कि वो है। हाँ?
खैर, फिर यहाँ सीरीज में एक सीन दिखाते हैं जिसमें शॉन डिनर के लिए जिंदा ईल्स लेके आता है और ये लियान के सामने ही उस ईल को ब्रूटली मारता है, उसकी स्किन निकालता है, इवन वो जिंदा होती है तब भी, लेकिन ये नॉर्मल प्रोसीजर होता है। बट ये देख के लियान काफी डर जाती है और बेहोश हो जाती है। और ये सीन लिटरली काफी तगड़ा और काफी डिस्टर्बिंग है, लेकिन इस पूरे सीन का डायरेक्टर के हिसाब से कुछ हिडन मीनिंग्स हैं। तो शॉन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो समझ रहा होता है कि लियान के इंटेंशन सही नहीं है, सो ये उस ईल को जानबूझ के लियान के सामने ही मारता है, सिर्फ उसको डराने के लिए कि मुझसे पंगा मत लेना। और लियान के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आगे कंफर्म करते हैं कि लियान एक्चुअली में रियल लियान ही है, इसने किसी की आइडेंटिटी नहीं चुराई। हमें डॉर्थी की न्यूज रिपोर्ट वाली एक ओल्ड रिकॉर्डिंग दिखाते हैं जिसमें डॉर्थी एक बच्ची से मिलती है और वो बच्ची एक्चुअली में लियान ही होती है, बच्ची लियान। मतलब ये डॉर्थी से पहले ही मिल चुकी होती है और इसीलिए इसने ये घर चूज किया होता है ताकि ये यहाँ रह सके। और एक जगह शॉन भी इससे पूछता है कि वाई अस, हमारा घर क्यों चुना तुमने? सो ये सिंपली बोलती है कि वो जानती थी कि वो यहाँ खुश रहेगी, बट स्टिल इसके इंटेंशंस नहीं पता होते कि आखिर ये करना क्या चाहती है। खैर, लियान जब उस ईल को, उस लिविंग बीइंग को जिंदा मरते हुए देखती है तो इसको शायद अपने पेरेंट्स जो उसके घर में जल के मर गए होंगे उनकी याद आई होगी कि वो भी इसी तरह तड़प तड़प के मरे थे, इसी वजह से शायद ये डर के मारे बेहोश हो गई। खैर, एक और हिडन मीनिंग है इस चीज की। अगर आप ईल्स के बारे में जानते हो तो वो फेमस है एक फ्रेज के लिए, that is slippery as an eel. मतलब ईल को पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, नामुमकिन नहीं होता, क्योंकि वो बहुत स्लिपरी होती हैं। सो इसलिए कहते हैं कि ईल की तरह स्लिपरी बनो, ये एक डिफेंस मैकेनिज्म है ताकि तुमको कोई पकड़ ना सके। सो लियान का यहाँ जो भी मिशन है टर्नर्स के साथ, इसको स्लिपरी एज एन ईल बन के यहाँ रहना होगा ताकि इसको कोई पकड़ ना सके। और सीरीज में भी नेक्स्ट सीन में ये दिखाते हैं जब घर में कोई नहीं होता और लियान शॉन के असिस्टेंट टोबी के साथ अकेले डिनर प्लान करती है, तो ये सेम जैसे शॉन ने उस ईल को मारा था वैसे ही ये भी वही करती है, उस ईल को मार के डिश बनाती है और इस टाइम ये बिल्कुल भी नहीं डरती। सो मतलब वही, इसको यहाँ सर्वाइव करने के लिए अपने आप को ब्रेव करना होगा ताकि कोई इसको पकड़ ना सके। खैर, back to the story. Dorothy को लियान से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ये इसको बिल्कुल अपनी बेस्ट फ्रेंड या अपनी छोटी बहन की तरह मानती है, क्योंकि इसकी नज़र से लियान ने कुछ भी गलत नहीं किया होता, इसको कुछ पता ही नहीं होता एक्चुअली। सो ये लियान को अपनी सारी चीज़ें बोरो करने को देती है, उसके साथ शॉपिंग में ले जाती है, उसको ड्रेसेस एंड गिफ्ट्स देती है। और लियान को भी देख के पता चल रहा होता है कि इसको अमीरों की तरह रहना और खाना नहीं आता है। ये काफ़ी शांत रहती है, बट अंदर ही अंदर इसके क्या प्लान्स होते हैं ये किसी को नहीं पता होता। और फिर एक बार जूलियन लियान से अकेले मिलता है, ये ट्राई करता है इससे सब कुछ उगलवाने के लिए कि ये क्या करना चाहती है, इसका मोटिव क्या है। इसको डराने का भी ट्राई करता है, बट लियान जूलियन से डायरेक्ट पूछती है कि क्या तुम वहाँ थे जब वो हादसा हुआ। ये एक्चुअली जेरिको की डेथ के बारे में पूछ रही होती है और जूलियन के होश उड़ जाते हैं कि इसको जेरिको की डेथ के बारे में कैसे पता। ये एक मिस्ट्री होती है, बताया था मैंने, किसी को नहीं पता था इसके बारे में। और लियान यहाँ जूलियन को सेड्यूस करने लगती है और जूलियन जो शेर बनने का ट्राई कर रहा था अब सिर्फ 18 साल की लड़की के सामने हिल तक नहीं पा रहा होता, बेचारा चूहा बन जाता है। लेकिन यह टर्नर्स आ जाते हैं और जूलियन की इज्जत लुटने से बच जाती है। नो, अब एक रात शॉन नोटिस करता है कि लियान डेली रात में जेरिको को अपने रूम में ले जाती है सो ये चुपके से लियान के रूम में जाके एक हिडन कैमरा फिट कर देता है ताकि ये देख सके कि लियान एक्चुअली क्या करती है जेरिको के साथ। तो वो एक्चुअली कुछ नहीं करती थी, रात में वो बस जेरिको को अपने बगल में लिटा के सो जाती थी। और ये देख के शॉन और जूलियन इस कंक्लूजन में आते हैं कि वो बच्चा एक्चुअली लियान का ही बच्चा है, तभी वो जेरिको को इतना अपने क्लोज रखती है। इनकी थ्योरी होती है कि लियान प्रेग्नेंट हो गई होगी और इसको बच्चे के बाप ने छोड़ दिया होगा। सो अब 18 साल की लकड़ी सॉरी तो वो 18 साल की लड़की कहाँ जाती। सो वो जब इस घर में नैनी बन के आती है तो वो अपने साथ बैग में अपने बच्चे को भी ले आती है और फिर वो डोरथी के कंडीशन का फायदा उठा के डॉल को रिप्लेस कर देती है अपने रियल बच्चे के साथ, ताकि वो यहाँ रह सके और उसके बच्चे को भी सारी फैसिलिटीज मिले। ये इन दोनों की थ्योरी होती है कि ऐसा हुआ होगा और पॉसिबल भी हो सकता है, सीजन टू में पता चलेगा, इसमें कोई आंसर नहीं दिए। नाउ अब शॉन और जूलियन नया प्लान बनाते हैं। इनका प्लान होता है कि लियान के साथ ऐसा बिहेव करो कि वो खुद यहाँ से भाग जाए, लेकिन इनका ये प्लान लियान खुद सुन लेती है, लेकिन ये कुछ बोलती नहीं। शॉन इसका रूम पूरा क्रिकेट से भर देता है, इवन इसको क्रिकेट खिलाता भी है, लेकिन लियान कुछ नहीं कहती, वो सब करती है जो इससे बोला जाता है। इसलिए शो का नेम है सर्वेंट। यहाँ तक कि शॉन लियान को डॉग फूड दे देता है और लियान के एक्सप्रेशन से साफ पता चल रहा होता है कि ये काफी गुस्सा हो रही होती है, लेकिन ये इन सबके लिए अपने आप को ही पनिश करती है। बताया था मैंने, ये बिलीवर होती है, सो ये हर रात में अपने आप को ही मारती है, अपने आप को ही हर्ट करती है। और एक चीज यहाँ दिखाते हैं कि लियान एक मरे हुए क्रिकेट को वापस जिंदा भी कर देती है, मे भी अपनी सुपर नेचुरल पावर्स का यूज करके। और ये कंफर्म होता है यहाँ जरूर कुछ सिनिस्टर है लियान को लेके। सो ये थ्योरी भी पॉसिबल हो सकती है कि जो नया बच्चा है वो एक्चुअली में जेरिको ही है। लियान ने उसको रिजरेक्ट कर दिया होगा अपनी पावर्स का यूज करके। ना हो अब एक दिन लियान के लिए एक लेटर आता है फर्स्ट टाइम, जिसमें सिर्फ लिखा होता है फाउंड यू। और शॉन को अपने काम के लिए एक दिन के लिए बाहर जाना पड़ता है और डॉर्थी जॉब पे निकल जाती है। तो घर में आते हैं काफी वियर्ड चचा, जो अपने आप को लियान का अंकल बोलते हैं, अंकल जॉर्ज। और इसी ने इसको लेटर भेजा था फाउंड यू वाला, मतलब कि लियान पहले इसके साथ रहती थी और इसको अपने साथ वापस चलने को बोलता है। और क्लियरली लियान बहुत ज़्यादा डरी हुई लग रही होती है। और फिर घर में डॉर्थी भी आ जाती है और ये भी अंकल जॉर्ज से मिलती है। और वियर्ड चाचा जेरिको के लिए एक वियर्ड गिफ्ट भी लाए होते हैं। और डॉर्थी लियान पे इतना ट्रस्ट करती है कि इस वियर्ड चाचा को अपने साथ डिनर के लिए इनवाइट कर देती है। और ये सीन भाई साहब, जिस तरह अंकल जॉर्ज डिनर पे बैठ के डिनर करते हैं, लिटरली मेरे को देख के इतना बेकार लग रहा था कि मैं होता तो उठ के भाग जाता। और यहाँ जूलियन भी आ जाता है और ये भी साथ में डिनर करता है, लेकिन अब रात काफी हो गई होती है और बाहर बारिश बहुत तेज हो रही होती है। सो जॉर्ज यहाँ एक नाइट स्पेंड करने को बोलता है और ये डॉर्थी इतनी पागल होती है कि ये स्ट्रेंजर को घर में रुकने के लिए अलाउ कर देती है। और इसी बात से शॉन भी काफी गुस्सा होता है, बट क्या कर सकता था वो। बट जूलियन घर में रुकता है डॉर्थी की सेफ्टी के लिए। और रात में अंकल जॉर्ज अपने बेड से उठ के जेरिको के क्रिब में एक बच्चे की तरह जाके सो जाता है और जेरिको को जमीन में लिटा देता है। एंड आई वॉज लाइक, ना ना, इस आदमी से दो किलोमीटर दूर ही रहना सही है। बट डॉर्थी को स्टिल कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसके लिए नॉर्मल होता है, लोग तो ऐसे ही सोते हैं, पागल औरत। खैर मॉर्निंग में डॉर्थी लियान से बोल देती है कि तुम अंकल जॉर्ज के साथ नहीं जाओगी, और ये इतनी डरी हुई होती है कि इसका कहना होता है कि अंकल ने जो बोल दिया उसको करना पड़ेगा। बट डॉर्थी इसको बताती है कि तुम्हारी परमिशन के बिना कोई ऐसा नहीं कर सकता।
सो ये लिखित में लिख देती है और थोड़ा कॉन्फिडेंस लाके अंकल जॉर्ज को मना कर देती है कि आपके साथ नहीं जाएगी, ये टर्नर्स के साथ ही रुकेगी। और अंकल जॉर्ज इसको वार्निंग देते हैं कि नेक्स्ट टाइम ये तुम्हारी आंट मे को लेके आएंगे। हर आंट में स्पाइडरमैन की आंट में नहीं होती, लियन की दूसरी आंट में है। खैर वियर्ड चचा गुस्से में यहाँ से चले जाते हैं और फिर एक दिन शॉन और डॉर्थी को एक पार्टी में जाना होता है और लियन को टोबी अपने साथ डेट पे चलने को बोलता है, तो वो रेडी हो जाती है और सब घर से निकल जाते हैं और घर में सिर्फ जूलियन रुकता है जेरिको की केयर के लिए। बट थोड़ी देर बाद इसको रियलाइज होता है कि जेरिको के बेड में अगेन फिर से वही रिबॉर्न डॉल आ गई है और वो रियल बच्चा गायब है। सो इसको लगता है कि लियन उसको अपने साथ ले गई है। सो ये काफ़ी पैनिक हो जाता है और थोड़ी देर बाद यहाँ डॉर्थी के डैड आ जाते हैं, मतलब जूलियन के भी डैड, और इनको भी रिबॉर्न डॉल के बारे में पता था। सो ये तो अच्छा हुआ कि यहाँ जिंदा बच्चा नहीं था, बट इनका जूलियन से कहना होता है कि क्यों ना हम एक नए बच्चे को अडॉप्ट करके रिबॉर्न डॉल से रिप्लेस कर दें और फिर शायद कहो डोर्थी को कुछ डिफरेंस ही ना पता चले और सब खुश। तो इनको तो पता नहीं था कि यहाँ एक्चुअली में यही हो रहा है, बस डिफरेंस यही है कि बच्चा अडॉप्ट नहीं किया गया, मिस्टीरियसली कहीं से आ गया है। और फिर डैड यहाँ से चले जाते हैं और थोड़ी देर बाद लियान अपनी डेट खत्म करके घर में वापस आती है और जूलियन डायरेक्ट लियान पे चढ़ जाता है कि बच्चा कहाँ गया, लेकिन लियान अगेन वही मासूम वाला रिएक्शन देती है कि कौन सा बच्चा, क्या बात कर रहे हो आप। और जूलियन का दिमाग खराब होने लगता है। ये लियान से उसी डॉल को जीने से फेंकने को लेकर ब्लैकमेल करता है, बट वो कुछ रिएक्शन ही नहीं देती। और फिर अचानक से किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आती है और जूलियन हर जगह ढूंढता है लेकिन उसको कोई बच्चा कहीं नहीं मिलता। और फाइनली फिर ये लियान को जाके सब सच बता देता है कि उस दिन आखिर क्या हुआ था जब असली वाला जेरिको मरा था। और लियान ये तो दिखाया नहीं गया कि कैसे, बट टर्नर्स के घर आने से पहले ही असली बच्चे को वापस ले आती है। मतलब अब लियान को सारा सच पता चल चुका होता है कि क्या हुआ था असली जेरिको के साथ, वो कैसे मरा था। और ये डॉर्थी को एज अ मर्डरर देख रही होती है कि उसने अपने ही बच्चे की जान ले ली और ये डॉर्थी को पनिश करने लगती है। ये इवन अब नए जेरिको को भी डॉर्थी को नहीं देती और लियान शॉन से भी बोलती है कि आखिर तुम अभी भी डॉर्थी के साथ कैसे रह सकते हो, इसके बावजूद कि उसने तुम्हारे बच्चे को मार डाला। तो शॉन का कहना होता है कि वो मर्डर नहीं था, वो एक एक्सीडेंट था, वो किसी के साथ भी हो सकता था, उसमें डॉर्थी की पूरी गलती नहीं थी और ये अपनी वाइफ से प्यार करता है, सो उसके साथ बुरा होते नहीं देख सकता। खैर अब यहाँ से सीजन वन का फिनाले स्टार्ट होता है और जेरिको का पब्लिकली अभी तक बैप्टिज्म नहीं हुआ था क्योंकि वो तो मर गया था। क्रिश्चियन लोगों का एक सैक्रामेंट होता है, न्यू बॉर्न चाइल्ड्स के लिए सेरेमनी बोल सकते हो। तो अब डॉर्थी के कहने पर शॉन इस न्यू जेरिको के बैप्टिज्म की पार्टी की तैयारी करने लगता है। लियान भी इनका साथ देती है, वेट्रेस बन जाती है और फिर फंक्शन स्टार्ट होता है। घर में सारे गेस्ट आने लगते हैं। डॉर्थी के डैड भी यहाँ आते हैं और वो न्यू जेरिको के देख के काफी खुश हो जाते हैं। इनको लगता है कि इनका आइडिया था इसलिए, और यहाँ सब सही जा रहा होता है। बट फिर जेरिको के बैप्टिज्म की रिकॉर्डिंग में जूलियन देखता है कि यहाँ लियान के अंकल और आंटी भी आए हुए हैं, बिन बुलाए मेहमान। और जूलियन काफी डर जाता है और अपने दोस्त से बोल देता है कि जहां पर भी तुमको लियान के अंकल आंटी दिखें उनको ठोक देना। और अगेन लियान बहुत ज्यादा डर जाती है और इस जेरिको के रूम में जाती है तो वहां बैठी होती है इसकी आंट में।
और बेसमेंट में शॉन से मिलने जाता है अंकल जॉर्ज। और शॉन अंकल जॉर्ज को पूरा पैसों से भरा एक बैग देता है, बट जॉर्ज को पैसों पे कोई इंटरेस्ट नहीं था और यहाँ शॉन से बहुत अजीब बातें बोलता है। इसका कहना था कि तुमको कोई आइडिया भी नहीं है कि तुमने किसको अपने घर में रोक के रखा है। ये लियान के लिए बोल रहा होता है। ये इसे सब बताता है कि लियान बहुत टाइम पहले डॉर्थी से मिली थी। डॉर्थी को ये बात याद नहीं, लेकिन तब से लियान डॉर्थी से मिलना चाहती थी और यहाँ पर अब पूरी पिक्चर क्लियर हो रही होती है। एक्चुअली लियान के अंकल और आंटी एक रिलीजियस कल्ट का हिस्सा होते हैं जो church of lesser saint name से जाना जाता है। और लियान की फैमिली की डेथ के बाद इन्हीं कल्ट के लोगों ने लियान को पाल के बड़ा किया होता है और इसीलिए वो भी रिलीजियस होती है। और एक इवेंट में इन्हीं के चर्च के बाहर डोरथी भी अपनी न्यूज़ रिपोर्टिंग कर रही थी, जहां कल्ट मेंबर्स की पुलिस से फाइटिंग हो गई थी, शूट आउट हो गया था। और यहीं पर डोरथी को आंट मे के बारे में पता चलता है और फिर एक दिन लियान इन लोगों को छोड़ के भाग जाती है, शायद उसी इवेंट में जब डोरथी चर्च के बाहर थी। और फिर लियान वहां से टर्नर्स के यहाँ आके रहने लगती है सिर्फ डोरथी की वजह से। और जॉर्ज शॉन से बोलता है कि लियान उन लोगों के साथ अच्छा करती है जिनको वो पसंद करती है और उनको वो हर्ट करती है जिनको वो पसंद नहीं करती। सो यहाँ लियान डोरथी को पसंद करती थी तो वो डोरथी को उसका बेटा जेरिको लौटा देती है, मे भी वापस जिंदा करके। और लियान शॉन को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी तो वो उसको यूनिक वे में शायद अपनी पावर्स का यूज करके हर्ट करती है। वो जानती थी कि शॉन एक शेफ है तो टेस्ट करने की एबिलिटी को हटाना ही शॉन के लिए सबसे बड़ी पनिशमेंट हो सकती थी। खैर जॉर्ज यहाँ दो मिनट में ही शॉन को अपनी रिलीजियस बातों से मैनिपुलेट करने लगता है और उसको यकीन दिला देता है कि लियान ने तुम्हारे रियल बेटे जेरिको को वापस जिंदा कर दिया है। और अदर साइड में आंट में ये लियान को फोर्स करती है कि तुमको हमारे साथ चलना होगा, तुम हमारी सर्वेंट हो ना कि डोरथी की। बट फिर फंक्शन खत्म हो जाता है, सब लोग अपने घर चले जाते हैं, लियान के चचा चाची भी। और शॉन देखता है कि उसकी अब फील करने की एबिलिटी भी जा चुकी होती है, उसको कुछ भी फील नहीं हो रहा होता। और डोरथी को अपनी ओल्ड न्यूज क्लिप देख के याद आ जाता है कि आंट में वो कल्ट लीडर हैं, तो ये डर के मारे भाग के जेरिको के रूम में जाती हैं, जहां इसको सिर्फ रिबॉर्न डॉल देखने को मिलती है। जेरिको वहां से अब गायब हो चुका होता है और लियान भी कहीं नहीं दिख रही होती। और वही जूलियन का दोस्त जो बाहर चौकीदारी कर रहा था उसको भी आकर लियान के अंकल आंटी शायद मार डालते हैं। और लियान को दिखाते हैं तो इसने अपना माइंड बदल लिया होता है, ये अपना सारा सामान पैक करके अटैची में डाल के बाहर आ जाती है। और हमें नहीं दिखाया जाता कि आखिर जेरिको कहाँ है, ये लियान के साथ भी नहीं होता और ये अंदर भी नहीं होता, तो हमें पता ही नहीं होता कि जेरिको आखिर कहाँ है। मे भी इसकी अटैची में जो ये लेके जा रही है इसमें हो सकता है, और या फिर जेरिको वैनिश हो गया होगा, लियान ने उसे अपनी पावर्स का यूज़ करके वैनिश कर दिया होगा, जैसे इसने एक बार पहले जूलियन के साथ किया था। खैर बाहर इसका वेट कर रहे होते हैं बहुत सारे लोग, इसके कल्ट के मेंबर ऑब्वियसली, और ये लियान का तहे दिल से स्वागत करते हैं। फिर एक पुलिस वाला कार से इनको देखता है, बट फिर ये सभी लोग एकदम वैनिश हो जाते हैं। सो पक्का यहाँ कुछ सुपरनेचुरल जरूर है, क्योंकि एक सेकंड में इतने सारे लोग भाग नहीं सकते, सब एकदम गायब हो जाते हैं। और इसी पॉइंट में सीजन वन खत्म हो जाता है।
सो अभी बहुत मिस्ट्री बाकी है, बहुत ज़्यादा, कि आखिर क्या सच में मरे हुए जेरिको को वापस जिंदा किया था लियान ने, या फिर कुछ और राज है इसके पीछे, और लियान आखिर है कौन, इसके पास पावर्स हैं भी कि नहीं, और इसने एक्चुअली क्या किया शॉन के साथ। बहुत मिस्ट्री है अभी, और सीजन टू अभी रनिंग में है, वीकली एपिसोड्स आ रहे हैं उसके। सो जब पूरी सीरीज आ जाएगी तब मैं उसको देखूंगा और फिर उस पर वीडियो भी जरूर बनाऊंगा। तब तक के लिए वेट करो और comment करके बताओ कि ये वीडियो कैसी लगी। सो इस वीडियो के लिए इतना ही, लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune and bye bye.